दोस्तो नमस्कार स्वाकत है आपका एक और नई वीडियो में इससे पहले दोस्तो हमने Anbaksinđ रीविव वीडियो बनाया था Go की Smart Watch के बारे में और आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि इस Smart Watch को आप अपने अप्लिकेशन में कैसे रन कर सकते हैं और इसको मुबाइल के थुरू कैसे कनेक्ट करवा सकते हैं तो उसका step by step guide हम देखेंगे तो आएए चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हमें अपने watch को application से कनेक्ट करवाने के लिए उसका barcode on करना पड़ेगा तो आएए चलते हैं सबसे पहले mobile का scanner on करते हैं तो mobile का scanner on कर लिया है QR code को scan करते हैं यहां से watch को हम सेटिंग में जाके सबसे नीचे scrolled on करके आते हैं और यहां पर QR code आपको मिलेगा यहां से इसको scan करेंगे जैसे देखे scan हो गया यहां से copy test कर लेंगे और आगे बढ़ेंगे अब हमें आना है Google में Google search engine में आने के बाद आपको यहां से वो URL paste कर देना है, paste करके enter करना है, enter करने के बाद वो application direct आपको play store पे open होके मिलेगा, यहां से आपको मैंने install किया हुआ है already, तो just open कर लेते हैं open करने के बाद कुछ इस तरीके का home page खोल के application आपके सामने आएगा दोस्तों तो यह है आपका application अब इसके बाद हमें क्या करना है कि अब देखते हैं जो हमें card मिला हुआ था यह basically वही card है जो आपको तीन महिने का subscription देता है medical assistance के लिए तो इस activation code को पहले तो यहां से आपको वो करना है जैसे पहले card आता था यहां से इसको बिटाना है बिटाने के बाद activation code हमारे सामने आगे है अब यहां से हम application में आ जाते हैं active code पे आते हैं और यहां activation code एंटर करेंगे जो इस card में लिखा हुआ है तो वो number यहां पे एंटर कर देते हैं तो number एंटर हो गया यहां पे accept कर लेते हैं activate करके तो दोस्तों इस तरीके का activation successful आपके पास message आएगा setup account नीचे कर लेंगे हम जो भी आपको benefits मिल रहे हैं वो आपके सामने screen पे हैं अब यहां पे आपको अपने detail को बरना है तो detail बरने के बाद आपको अपना weight और height यहां पे डालना है आपका weight जो भी है और height है तो मेरा weight है वो 68 kg है और height 173 cm है फिर next करेंगे यहां पे आपको अपना goal set करना है तो मेरा जो goal है weight gain का muscles gain का है फिर दूसरा है अपने stress को reduce करने का तीसरा है अपने sleep को improve करने का तो यह हमने कर लिया okay कर लिया अब यहां पर अपने device को okay करना है तो हमारी जो device है जो हमने go की से मंगवाया है तो यह vital light है तो इसको okay करने के बाद यहां से setup now कर लेना है फिर start search करके continue कर देना है continue करने के बाद इसको permission देनी allow करना है यहां पर tracker connection दिख रहा है फिर यहां से send a link request करना है आपको send a link request जैसे आप करेंगे आपके mobile इस तरीके का दिखेगा तो आपको जस्त अपनी watch को on कर लेना है आप देख रहा है mobile में करने के बाद यहां watch में भी दिख रहा है यहां पर आपको medical assistance के लिए medical coaches आपको दिये जा रहे हैं तो यहां मेरा पहले से ही यहां पर first number पर ही set है तो यह आप देख रहे हैं बहुत सारे coaches यहां पर दिख रहे हैं तो हम just next कर लेते हैं करने के बाद कुछ इस तरीके का home page आपको खुल के आगया है दोस्ताव आप ऊपर देख पा रहा है कि care team आपको दिख रही है इसमें और भी सारे features है तो गो की play वहले section में जैसे ही आप आते हैं आपको नीचे बहुत सारे options मिलते हैं गो की pro और my classes में भी बहुत सारे options हैं अब यहां पर arena को option आप खोलेंगे my feeds पर आएंगे नीचे आप देख पा रहे हैं काफी सारे options आपको sow करेंगे यह health store है इसका गो की का यहां से direct आप कोई भी items को purchase कर सकते हैं यहां से सब कुछ आपको health category का items मिलता है दोस्तों तो आये चलते हैं watch पे अब देखते हैं कि यह कैसे work करती है अभी हम देखते हैं अपने heart rate को कि heart rate अभी कितना है तो 83 heart rate दिखा रहा है ठीक है spo2 यानि कि blood में कितनी oxygen है यह भी check कर लेते हैं तो यह measure कर रहा है अभी तो 99% blood oxygen level है यानि कि अच्छी है overall काफी अच्छी watch है आप इसको consider कर सकते हैं hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्राओल